और यह जो certificate आपको मिलेगा, इस certificate में आपको Google के तरफ से उसका badge मिलेगा, मतलब उस certificate पे Google का नाम रहेगा, ठीक है, Google Career Certificate, जो की आप जानते हो कितना valuable है, बहुत ज्यादा valuable है, आपको highly paid job मिल सकता है, ऐसे certificate होने से होने से होने से होने हैं, आपको पता होगा कि Python में काफी high salary है, ठीक है, आपको screenshot में देखी रहा होगा, ठीक है, आप अगर थोड़ा सा और research कर सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है, आपको पता चलेगा Python में कितना अच्छा scope है, इंडिया में ही नहीं, पूरे world में, ठीक है, क्योंकि ये एक IT की service है, जिसमें हम लोग बहुत कुछ develop कर सकते हैं, वैसे भी आजकल future ही है, ठीक है, तो Python में काफी अच्छा salary है, काफी अच्छा jobs मिलेंगे आपको IT सेक्टर में, और बहुत reputed companies में भी आप जा सकते हो, इसमें कोई सक नहीं है, बले आप सुरू में कोई चोड़ा मोटा company जोइन क करो, फिर कहीं पर join करो, ठीक है, तो Python आपको एक बहुत अच्छा career आपके लिए बन सकता है, career option, तो आज मेरे पास कुछ free online courses है Python के उपर, और मैं आपको recommend करूँगा कि इन सब courses को अगर आप करते हो, तो जी हाँ, आप Python में काफी आगे बर जाओगे, ठीक है, और आपको का अच्छा knowledge हो जाएगा Python के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो, और यहाँ पर देख सकते हो, एक बहुत ही अच्छा university है, और यह भी course Google के तरफ से offer किया गया है, तो धीरे धीरे डेखते रहिए, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कितना Python developer बनने के लिए, ठीक है, तो शुरू करते हैं सबसे पहले और देखते हैं कौन सा है हमारा course number one, course number one है हमारे पास Python complete course for Python beginners, यह course मैं सबसे पहले आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यह जो course है, इसमें beginners के लिए ज्यादा focus किया गया है, ठीक है, अगर आप beginner हो, आपको क requirement बोला नहीं गया है, ठीक है, only the very basic computer skills are needed, जो कि हम सबको आता ही है, और एक computer चाहिए है, जिसमें आपको internet होना चाहिए, ठीक है, जिसमें आप लोग Python learn कर पाओ, बाकि आप लोग description check कर सकते हो, और यहां पे अगर मैं बात करता हो, कितने lectures हैं, तो only 51 lectures है, एक ही section है, एक ही section म तो यह course आप लोग कर सकते हो, beginner के लिए, उसके बाद आते हैं, उसके बाद हम लोग को एक flask framework के बारे में बता जाएगा, basically यह एक Python जो software होता है, उसी का एक part होता है, flask framework जिसको हम लोग use कर के आगे क्या क्या बना सकते हो, आप लोग को यहां पर बता चलेगा, ठीक है, औ और यह course जो आप है, आप देख सकते हो, बारा घंटे का course है, ठीक है, और यहां पर बस 104 lectures है, ठीक है, 104 lectures है, दो sections है, एक flask framework और इसमें भी कुछ Python beginners दिये गया है, ठीक है, तो यह भी course आपको थोड़ा beginner के लिए help रहेगा, और इस course को enroll कर सकते हो, आप लोग, और यह जो course है और जो पहला course है, वो बस एक दिन के लिए available है, यानि कि मैं आज 24 तरीक को यह course बना रहा हूं, तो आप लोग को मिलेगा वो 25 तरीक तक free मिलेगा, ठीक है, 24 में 2021 को बना रहा हूं, तो 25 में 2021 तक free मिलेगा, और कुछ courses ऐसे हैं, जो आपको काफी दिनों तक free मिलेगे, तो ऐ दिनों के अंदर, तो आप लोग जल्दी से enroll कर लिजे इन courses को, ओके, और अगर by chance के course expired हो जाता है, यानि कि वीडियो आप बाद में देख रहे होंगे, तो don't worry, मैं अपने चैनल पे काफी free online courses के उपर वीडियो बनाता हूं, useful वीडियो बनाता हूं, आप लोग के करियर के है, तो please definitely subscribe कीजिएगा चैनल को, ओके, और एक बात कर लेते हैं, आप लोग को join करना है हमारा free facebook page, जो की जिसमें आपको काफी जारे युडेनी courses के और दूसे-दूसे free online courses के updates मिलते हैं, links मिलते हैं actually, तो जितने भी अच्छे-चे courses आता है, मैं उस facebook page पे upload कर देता हूं directly, और तो और मैं आपको ये भी recommend करूंगा, की, एक telegram channel है, हमारा जाहना courses नाम से, उसका भी screenshot आपको दिख रहा होगा, उसको भी join कर करेंगे हमारे हर एक videos, हर एक courses के ऊपर, ठीक है, तो आप अच्छे-च्छे courses को miss नहीं करोगे फिर, okay, तो फिर आते हैं हम लोग course number 3 के ऊपर, course number 3 में है हमारे पास, python programming, एक concise introduction, basically ये जो course आप देख सकते हो, course era के तरफ से available है, ठीक है, और यहाँ पे एक चीज मैं आपको बत सकते हो, और एक लाग साथ हजार लोगों ने औरेडी enroll कर लख है, ठीक है, तो आप लोगों को just simply join for free, यानि कि sign up करना है, या पि लॉग इन कर लेना है, अगर आपके पास और अगे बर होगे, तो आपका ये course enroll हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान देने वाली बाते कुछ ये है कि 23% started a new career after completing this course, ठीक है, यानि कि जितने भी लोगों ने, जितने भी लोगों से मेरा मतलब है, एक लाग साथ हजार में 23% लोगों ने एक अपना new career इस course को complete करने के बाद सुरू कर पाया, और 22% got a career benefit, यानि कि वो लोग already job में थे, और ये course करने के बाद उन्हें और भी skills ग् ठीक है, और आपको ये course complete करने के बाद जैसे आपको एक सेरेवल certificate मिल जाएगा, यानि कि एक digital certificate मिल जाएगा, और ये जो course है, वो 100% online है, इसी Coursera बाले आपको ID पे complete कर लेना है, आपको कहीं इधर अधर जाके नहीं करना है, और बिल्कुल beginner level के लिए है, जो कि आपके है, ठीक है, तो ये सब आप लोग देख लेना थोड़ा depth में, और अगर आपको ऐसे लगए कि हाँ, मेरा कोई फाइदा है इस course को करने के बाद, तो देख लेना, ओके, यहाँ पर फिर से आते है, Udemy का course number 4 है, यह हमारा, और Udemy में available है, तो don't worry, यह जो course है, यह हमेशा के यह free है, lifetime free है, और यह मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए क्योंकि यह just simple सा course है python के उपर, एक आप लोग का round up हो जाएगा python में, तीन courses वजो करने के बाद, एक round up हो जाएगा, basically python from beginner to intermediate in 30 minutes, बस 30 minute के अंदर का course है, actually है तो 1.5 घंटे का course, लेकिन आपको एक round up basically मिल जाएगा, और काफी अच्छा rating है, आप देख सकते हो, 7514 लोग ने अगर rate किया है, तो 4.2 rating है, यानि कि यह काफी अच्छा course है, 90,000 से भी ज्यादा student enroll है, simply enroll now पे click के जिएगा, login sign up करके, enroll हो जाएगा, इसका कोई validity नहीं है, limited period नहीं है, आप इसको कभी भी enroll कर सकते हैं, यह हमेंशा क basics क्या होता है, basically आप लोगों को अपना जरू को, अपना मतलब बहुत ज्यादा अच्छा से basics आना चाहिए, आप कुछ भी सीख रहे हो, ठीक है, उसमें अगर आप अपना basics अच्छे से tight रखते हो, तो आपको बहुत खेल लेगा, तो python basics जो की university of, यह मैं प्रोनाउंस नहीं आपको दबाना है, जैसे ही, दबाओगे, वो आपका हो जाएगा, instructor की बात करें, तो यहां पे काफी experienced instructor अविलेबल है, तीन instructor, यानि कि तीन teachers ने मिलके बनाया इस course को, और आप देख सकते हो, serial certificate वैसे ही मिल जाएगा, 100% online जाएगा, और 36 गंड का course है, यानि कि मुझे लग सब्सक्राइब करने के बाद और कोई basics के जल्वत होगी, ठीक है, तो चलिए next courses के और आगे बढ़ता है, यह थोड़ा Python course के related है, Google IT Automation with Python Professional Certificate, और यह जो certificate आपको मिलेगा, इस certificate में आपको Google के तरफ से उसका badge मिलेगा, मतरब उस certificate पे Google का नाम रहेगा, ठीक है, Google Career Certificate, जो क कि आप जानते हो कितना valuable है, बहुत ज्यादा valuable है, आपको highly paid job मिल सकता है, ऐसे certificate होने से, ठीक है, तो definitely आप लोग देख लेना है, अब बात करते हैं, इस course के ऊपर, यह Google के तरफ से available है, तो ज्यादा बात करना भी नहीं है, 17,000 से भी ज्यादा लोगों ने enrolled, sorry, rate किया है, और पर से online रहेगा, beginner level, अगर आप beginner भी हो, तो इस course से start कर सकते हो, ठीक है, और approximately 8 months to complete, यानि कि यह professional course है, ऐसा नहीं कि कोई घंटों में complete होता है, तो यह आपको हर महना, जो भी आपका, देखे, weekly आपको 5 घंटे minimum देना होगा, इस course में, ठीक है, आप, simply enroll पर प्रीपी क्लिक कर तो आपको आगे का step पता चल जाएगा, वहाँ पर आपको सब दिख जाएगा, कि कितने modules आपको हर week में complete करना है, कितना घंटा आपको देना है, ठीक है, वो सब, तो देख लेना, गोगल के तरफ से अगर आपके पर certificate हो, तो आपको काफी फाइदा होगा, ओके, फिर बात क courses है, definitely, तो shareable certificate मिल जाएगा, जैसे eight month में आपको complete कर लोगे, और एक चीज में आपको दिखा देता हूं, और यह जो course है, यह बिसिकली तीन घंटे week में देना है आपको, ठीक है, यानि कि, आठ महीनों तक, हर हफ्ता, तीन घंटे देना है, इस course में, और यह course आप आराम से स अधर में, अब यह सब discuss नहीं करते हैं, क्योंकि मैं आपको simply दे दूँगा, link नीचे description में, इन courses का, आप लोग देख रहे हैं, ओके, तो हमारा crash course, एक crash course तो होना ही चाहिए, ठीक है, इस course का आप लोग last में कर सकते हो, ठीक है, crash course होना चाहिए, वो भी Google के तरफ से, अगर crash course है, python के उपर, तो मुझे लगता है कि आप लोगों करना चाहिए, और अगर यह certificate आप लोग लेके जाओगे, python के उपर job लेने के लिए, तो आपको कहीं न कहीं, बहुत अच्छा recognition मिलेगा, दूसरों के मुकाद्दे, ठीक है, तो आप देख सकते हो, और मैं क्या ही कहूँ तो 3,44,000 से भी ज्यादा लोगों ने enrolled करके रखा है, और यहां पर यह जो course है, यह course around 32 hours लगेंगे complete करने में, लेकिन आप लोग इसको बहुत ज्यादा time लो, 32 है ना, तो आप हो सकता है, आप इसको 100-200 घंटे तक आप लोग इस course को अच्छा से देखो, जितना सीखना मिल है उतना सीखिए, ठीक है, अच्छे से सीखिए, ऐसाने कि 32 घंटे आप वीडियो चला के रख दी और आप सब सीखिए, आपको pause करके, धीरे-धीरे repeat करके, आपको हर चीज सीख के आगे बनना होता है, obviously online courses में, तो around 32 घंटे का course है, actually length है course का उठो, ठीक है, और बाकि बहुत है, और यहां पर हमारा course, last course आता है, programming of, sorry, programming for everybody, getting started with python, ठीक है, तो, okay, यह भी university of, यह से है, ठीक है, और 4.8 का rating इस course का overall, और आप देख सकते हो, बहुत लोगों ने enroll करके लखा है, ठीक है, around 21 लाख लोगों ने enroll करके लखा है, यह बहुत ही high number है, ठीक है, तो इसमें आपको I think programming, Python programming को लेकर है, तो आपको बहुत कुछ सिखने को मिल जाएगा, और 19 गंडे का course है, यहां पर सेरिवल सर्टिकेट है, और आप देख सकते हो, 30% लोगों ने अपना new career start किया है, 31% लोगों ने अपना job ने promotion पाया है, और इसी तरीके से promotion पाया है, 12% लोगों ने, ठीक है और benefit पाया है, 31% लोगों ने, ठीक है, sorry, ओके जो भी है, तो यह course करने के बाद भी लोगों को फायता हो रहा है, और online courses में भी आजकल बहुत ज़्यादा दम है, हम सब जानते हैं, ऐसा नहीं कि offline courses ही जरूरी होता है, online courses और हम लोग काफी कुछ सीख सकते है online courses से, तो इसमें भी आप लोग को login या join for free करके, enroll for free में दमाना है, ठीक है, और इन सब courses की links आपको नीचे description में मिल जाएंगे, और Facebook page को भी join कर लेना, कि वहाँ पे जो भी अच्छा अच्छे courses आता है, बाकी categories के उपर या बाकी, अगर python के उपर आया, तो मैं डाल दूंगा, ठीक है, तो द